कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में लगे लॉकडाउन में रेल सेवा भी बंद हुई है। हालांकि इस महासंकट के बीच कुछ श्रमिक और स्पेशल ट्रेन शुरू की गई। इसके बाद उम्मीद की जा रही थी कि जल्द ही यात्री रेल सेवा भी शुरू होगी, लेकिन इसी बीच रेलवे ने 30 जून तक के सभी टिकट रद्द कर दिए हैं। साथ ही इन टिकटों का पैसा रिफंड कर दिया गया है। गौरतलब है कि 24 मार्च को लॉकडाउन के ऐलान के बाद से ही रेल सेवा पूरी तरह से बंद है। ऐसे में जिन लोगों ने पहले ही टिकट बुक करवा दिए थे, उनके टिकटों को रद्द किया गया है। रेलवे ने 30 जून तक के सभी टिकट कैंसिल कर यात्रियों का पैसा रिफंड कर दिया है। कोरोना संकट के बीच 12 मई को रेलवे ने 15 स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला लिया था। ये स्पेशल ट्रेन राजधानी दिल्ली से देश के अन्य 15 शहरों को जोड़ेंगी। ये ट्रेन जोड़ी के हिसाब से चलेगी, यानी दिल्ली से जाकर वापसी की व्यवस्था भी होगी। पिछले तीन दिनों में इन ट्रेनों में हजारों लोग सफर कर चुके हैं। स्पेशल ट्रेन के तौर पर जो गाड़ियां चलाई जा रही हैं वो सभी राजधानी हैं और उनमें सिर्फ एसी कोच ही हैं। इन ट्रेनों में सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जा रहा है। साथ ही इसमें सफ़र करने वाले सभी यात्रियों के लिए मास्क लगाना भी अनिवार्य कर दिया गया है। इसके अलावा यात्रियों के लिए कई अन्य गाइडलाइन भी जारी की गई है, जिसका सख्ती से पालन करना होगा। इसके अलावा रेलवे करीब 100 श्रमिक ट्रेनें रोजाना चला रहा है। अब तक इन ट्रेनों में पाँच लाख से ज़्यादा मजदूरों को वापस पहुंचाया जा चुका है और लगातार ये सर्विस जारी है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.